इन विच और फॉलॉइंग अरेंजमेंट दस्ट्रेंस नॉट स्ट्रिक्ली एकॉर्डिंग फॉपर्टी अगेंस इट कौन सा ऐसा जो आप जो आडर लिखा हुआ है जो प्रॉपर्टी लिखा हुआ उसके एकॉर्डिंग टेंड को फॉलॉव नहीं कर रहा है आए देखते ह इनक्रिजिंग औक्सडाइजिग फावर यह ऐकिसरों में लिखे हुए है अपने ऑक्सडाइजिंग पावर के के अकॉर्डिंग लिखेंग अब पहले समझते है ऐक शिदाइजिंग फावर होता क्या है औक्सडाइजिंग पावर कर मतलब ही jumped study कि जो दूसरों को ऑक्सडाइज कर सके जो दूसरों को क्या कर सके ऑक्सडाइज कर सके और अपना क्या करा ले रेडक्शन अपना मतलब इस सेल रेडक्शन खुद का उससे क्या कराना होगा रेडक्शन कराना होगा ऐसी और की बात की गई है ठीक है अब इसमें क्या बोले कौ according to the property return, नहीं है, कौन सा ऐसा नहीं है, तो हम देखते हैं, अब, यह क्या चाहता है, यह चाहता है कि प्लस 4 से convert हो जाए, प्लस 2 में, due to the inert pair effect, सही बात है, down the group जाने पे, non metal में, कौन कौन से group होते है हमारे, 13, 14 और 15, इन तीनों group में हमारा क्या लगता है, inner pair effect, क्या लगता है, inner pair effect लगता है, जिसके वाज़े से हमारा, inner pair effect लगता है, जिसके वाज़े से हम क्या बोलता है, कि lower, down the group जाने पे, क्या होता है, कि जो भी element होते हैं, वो अपने lower oxidation state में क्या रहना चाहते हैं, इस्टेबल होते हैं, तो इस हिसाफ़ से PbO, PbO2 हमारा, PbO2 में stable ना होके, PbO मतलब plus 2 oxidation state में क्या रहेगा, stable रहेगा, it means PbO2 convert होना चाहेगा, इसमें PbO में, ठीक है, पर क्या, CO2 भी ऐसा करना चाहेगा, नहीं, क्योंकि ये lower element है, और lower element क्या करते हैं, उस group में क्या करते हैं, सबस्वर टॉप पर प्रेजन्ट है, तो हमारी जो property होती है, और down the group चाहने पर ऐसे सो करती है, तो ये अपने higher oxidation state में क्या रहेंगे, stable रहेंगे, तो ये oxidizing power सो नहीं कर सकते, इनकी oxidizing power सबसे कम, इसकी उससे तोड़ी से जादे, इसकी सबसे जादे, इसकी सबसे जादा, तो ये order हमारा क्या हो गया, सही हो गया, अब हम बात करें basic strength के, हमने अभी देखा था कि down the group चाहने पर हमारी acidic strength क्या होती है, बढ़ती है तो basic strength क्या होनी चाहिए इसके कोड़ी घटनी चाहिए basic strength क्या होगा जो अपने loan pair को easily donate कर सके तो सबसे क्या होगी इनकी ज्यादा होगी तो basic nature नहीं और दूसरे term अगर हम बात करें तो आपने पड़ रखा है अपने hybrid orbital में होते हैं जबकि यह बागी क्या होते हैं ड्राइगोस compound होते हैं तो इनके loan pair क्या होते हैं pure orbital में होते हैं तो वो donate करने के tendency नहीं रख सकते हैं इसलिए सबसे ज्यादा basic order उसका होता है एनस्ती का होता है तो हमारा answer क्या हो जाएगा दाउन्द ग्रूप जाने पर एसप्रस डॉनेट करने के tendency बढ़ेगी एसटिक स्टेंद बढ़ेगी आइन इसलिए इनरजी की बात करें तो सबसे ज्यादा nitrogen दूटू दे half field फिर oxygen फिर कार्बन फिर हो रहा जो इस ट्रेक लिफ और वह नहीं कर रहे हैं वह कौन सा है बी ठीक है